संयुक्त राष्ट्र महासभा का 74वां सत्र चर्चा का विषय बन रहा है। एक तरफ जहां भारत के प्रधानमंत्री आतंकवाद को जड़ से खत्म करने की बात कर रहे थे, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कश्मीर का राग अलाप रहे थे। महासभा की बैठक के दौरान कोई और भी था जो इमरान खान के समर्थन में नजर आया, और वो थे तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्डोआन। उन्होंने कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान का साथ दिया, जिसका खामियाजा उन्हें अब भुगतना पड़ रहा है। भारत ने तुर्की के खिलाफ एक बड़ा फैसला लिया है। दरअसल भारतीय नेवी को फ्लीट सपोर्ट शिप्स के लिए 230 करोड़ डॉलर की डील करनी थी। तुर्की की कंपनी को इसके लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, लेकिन तुर्की के स्टैंड में बदलाव के बाद भारत ने प्रोजेक्ट को होल्ड पर रख दिया है, जिससे तुर्की को 230 करोड़ डॉलर का नुकसान होने वाला है। इसके कारण तुर्की के राष्ट्रपति एर्डोआन को अपने देश में ही समस्या होने लगी है। उनके अधिकारी भी मानने लगे हैं कि कश्मीर पर पाकिस्तान का साथ देने के कारण भारत ने ऐसा कदम उठाया है। इस प्रोजेक्ट के तहत तुर्की की कंपनी TIS औद्योगिक समूह के मैसर्स अनादोलु शिपयार्ड को अंतिम वार्ता के दौरान तकनीकी सहायता प्रदान करना और महत्वपूर्ण मशीनरी की आपूर्ति करना था। यदि सरकार अब TAIS को अंतिम अनुबंध वार्ता से हटाने का निर्णय लेती है, तो इसके लिए कंपनी के लिए संभावित राजस्व का भारी नुकसान हो सकता है और इससे तुर्की की कंपनियों को भविष्य के भारतीय रक्षा अनुबंधों में भूमिका से वंचित होना भी पड़ सकता है। तुर्की के पाकिस्तान प्रेम का खामियाजा तो उसे भुगतना ही था। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने अमेरिकी दौरे से ही कर दी थी। तुर्की के बयान के बाद ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आर्मेनिया और साइप्रस के नेताओं के साथ बैठक की। दोनों ही देशों के साथ तुर्की के रिश्ते खराब हैं। पीएम की इस मीटिंग ने ये तो थोड़ा थोड़ा साफ कर दिया है कि अगर तुर्की ने पाकिस्तान का साथ देना नहीं छोड़ा तो भारत भी उसे कूटनीतिक जवाब देगा। आर्मेनिया और साइप्रस के साथ बातचीत इसी कूटनीतिक का एक हिस्सा थी। बताते चले कि साइप्रस और आर्मेनिया दोनों तुर्की के पड़ोसी देश हैं और जिनमें ऐतिहासिक रूप से संबंधों में तनाव था। आर्मेनिया तुर्की के ऊपर अपने लाखों लोगों की हत्या का आरोप लगाता रहा है। तुर्की के ऑटोमन साम्राज्य के दौरान 20वीं शताब्दी के शुरुआती दिनों में लाखों आर्मेनियाई लोगों की सामूहिक हत्या की गई थी, जिसे आर्मेनिया अभी तक नहीं भुला पाया है। 1974 में साइप्रस पर तुर्की ने हमला किया था। इसके कुछ क्षेत्र पर कब्जा भी कर लिया था। इसके बाद से ही दोनों देशों में तनाव बरकरार है। ध्यान रहे कि तुर्की ने पहली बार पाकिस्तान का साथ नहीं दिया है। महासभा की बैठक के दौरान कश्मीर के मुद्दे पर इमरान खान के स्टैंड का समर्थन करते हुए भारत का विरोध किया है, लेकिन इससे पहले भी वह भारत के खिलाफ पाकिस्तान का साथ देता रहा है। लेकिन शायद उसे पता नहीं कि इस बार स्थितियां बदल गई हैं। भारत भी अब माफ करने के मूड में नहीं है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।